रोहित कोहली ने की गेंदबाजी तो बन गए रिकॉर्ड। world cup 2023 में भारत ने लगातार नवी जीत हासिल कर ली है। दिवाली के मौके पर टीम इंडिया ने नीदरलैंड को 160 रनों से रौंदकर देशवासियों को खूबसूरत तोहफा दिया है। बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेले गए मैच में भारतीय टीम के दो बड़े सबसे बड़े सुपरस्टार विराट कोहली और Rohit Sharma ने बल्ले से तो दम दिखाया ही है, इसके साथ ही गेंदबाजी से कमाल दिखाकर फैंस की दिवाली खास बना दी। नीदरलैंड के खिलाफ मैच में टीम इंडिया के कप्तान Rohit Sharma ने नौ गेंदबाजों का इस्तेमाल कर सबको हैरान कर दिया। सेमीफाइनल से पहले हिटमैन का ये प्रयोग फैंस के लिए बड़ी खुशी लेकर आया। बेंगलोर के चहेते विराट कोहली ने पहले विकेट लेकर सनसनी मचाई और उसके बाद कप्तान Rohit Sharma ने अंतिम विकेट लेकर नीदरलैंड का काम तमाम किया। इसके साथ ही भारतीय टीम ने एक स्पेशल रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। world cup में 31 साल बाद ऐसा हुआ है जब किसी टीम ने एक मैच में अपने नौ गेंदबाजों का इस्तेमाल किया है। इससे पहले उन्नीस सौ बानवे में न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान के खिलाफ ये काम किया था। विश्व कप के इतिहास में तीसरी बार ये कारनामा हुआ है। पहली बार 1987 में इंग्लैंड ने श्रीलंका के खिलाफ पेशावर में नौ गेंदबाजों का इस्तेमाल किया था। नीदरलैंड के खिलाफ बल्ले से धमाकेदार पारी खेलने वाले श्रेयस अय्यर को मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया है। तो Rohit Sharma की बल्लेबाजी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।